आप देख रहे हैं दखल न्यूर्ट सर्दर वल्लबाई पटेल की जहनती के अफसर पर प्रदान मंतिर नरेन मोदी ने उन्हें शद्दान जली दी लोग परुश को शद्दान जली देने पियमोदी गुजरात इस्टित के वडिया पहुंचे स्टेच्यू आफ यूनिटी पर पियमोदी ने सरदार पटेल को शद्दान जली अर्पित करते हुए उन्हें पुश्प अर्पित किये PM Modi के वड़िया में आयुजित एक्ता दिवस की परेड में भी शामिल हुए यह PM Modi ने लोगों को एक्ता की शपत दिलाई Modi ने कहा कि जम्मू कश्मीर और लद्दाक के लोगों से वादा किया था कि उन्हें अन्य राज्यों के बराबर सुविधाय मिलेंगी इन दोनों राज्यों के सभी करमचारियों को अब साथवे वेतनमान का लाब मिलना शुरू हो जाएगा जम्मू कश्मीर में आजादी के बाद पहली बार BDC के चुना हुए 98 फीजदी पंच सरपंचों ने अब वोड़ डला यह भागीदारी अपने आप में एक्टा का संदेश है सरदार पटेल देश को आगा करके गए थे कि जम्मू कश्मीर का एकी करनी एक मातर उपाय है प्यमूदी ने कहा कि पाँच अगस्ट को जो एक्टा के साथ महान नेने किया गया है उसे सरदार पटेल को समर्पित करता हूँ सरदार सामने जे बीज बोया है उस बीज को हमारे अपने परिश्रम से हमारे अपने सपनों से हमारे अपने संकल्पों से हमें और समरद्य बनाना है और सामर्थवान बनाना है और जनकल्यान से जककल्यान का मार्गा हमें लेख करके आगे बढ़ना है मेरी तरफ से आज मैं फिर एक बार देशवासियों की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से, व्यक्ति के तरुपते मेरी तरफ से, सरदार साथ की जन्म जायनती पर सर जुका करके आधर पुरवक सरदान लेता हूँ, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद प्यम मोदी ने आर्टिकल 370 का जिकर भी किया, उन्होंने कहा कि इसने कश्मीर को कुछ नहीं दिया, इसने सिर्फ आतंक और अलगाओ को ही दिया, इस वज़र से 40,000 से ज़्यादा मोते हो चुकी हैं, राष्टी एक्तदिवस के मौकी पर देश के समझते देशवासियों को हम से युद्ध नहीं जी सकते, वे हमारी एक्ता में छेट करने की कोशिश कर रहे हैं, प्यम मोदी ने कहा हम भारत के लोग एक्ता का प्रतिवेंब हैं, एक्ता की ताकत का परवन दिरंतर मनाना अनिवार है, अमरीकी रिक्षब व्यवाक की तरफ से जारी किया गया वीडि पेंटा करने जारी किया है, बगदादी के मारे जाने की पुष्टी करते समय ही, अमेरीकी रियास्पती डोनाल्ड ट्रंप ने वाइट हाउस में समवादाताओं से कहा था कि हम इस बारे में सोच रहे हैं, हम इस हमले का वीडियो जारी कर सकते हैं, शनिवार को अमरीकी सेन ना के हमले के दोरान एक स्वरंग के भीतर घर जाने के बाद बगदादी ने आत्मगाती बंब से खुद को उडा लिया था, इस हमले में उसके तीन बच्चे साहिद दो पत्मियों की भी मौत हो गई थी, हमले में आईएस आई के कुल 6 सदर समाने गए थे, इसमें चार महि दिया गया, मुख्य मंतरी कमनलात की अध्यक्षता में मंतरी मिंडल की बैठक होई जिसमें कई महत्पूर्ण फैसले लिये गए, जनसंबग मंतरी पीसी शर्मा ने बताया कि अतिवरिष्टी की वज़ए से प्रदेश के 55 लाग किसान पर भावित हुए है, इस से 16,000 करोड रुपे की फसलों को नुक्सान हुआ है, किसानों को मौफजा देने के लिए सभी मंतरी अपने एक महीने की सेल्दी देंगे, इसके साथ ही सभी मंतरी के इन सरकार द्वारा मद्दपूर्देश से किये जारे बेद वहाओ के खिलाफ दिल्ली में धर्मा देंगे, मंतरी शर सरकार सम्मान निदी बढ़ाए जाने को भी हर जंडी दी गई करने जारी है, वो प्रधान मंतरी मेरेन मोदी और ग्रह मंतरी अमेशा के घर के बाहर करना चाहिए, ताकि के इन सरकार मद्दपूर्देश को रहात की राशी दे दे, मंतरी मंदल की बैटक में सीम कमलनात का समान किया गया, नए मुक्ष सच्चिव आरपी मंदल को 36 गड़ और राज गठन के बाद काडर के बटवारे में 36 गड़ काडर मिला, और इसके बाद वे बिलासपूर और राएपूर में भी कलेक्टर रहे, राजर समंडल, आदिवासी विकास पंचायत, लोग निर्मान, वन श्रम, विवाग समित कई विवागों में सच्चिव रह चुक और खड़कपुर आईटी आईई से एमटेक किया, इसके बाद उन्होंने आईएस की परिक्षा पास की, मंडल को सीएस बनाने के बाद उनके बैच के सी के खेतान को राजर समंडल का अद्यक्ष बनाया गया है, वरिष्ट कॉंगरिस निता कांतिलाल भूरिया ने कमलनात क नेतरत की सरहना की है, परदेश अद्यक्ष पत के सवाल पर भूरिया ने कहा, यह हाई कमान के अधिकार शेतर का मामला है, अभी अधिक्ष कमलनाते हैं, उनके नेतरत में कॉंग्रिस मजबुती से चल रही है, उन्होंने कहा, आप कॉंग्रिस में कोई गुटपाजी नहीं कांति लाल भूरिया ने कहा, जो काम बीजेपी 15 सार में नहीं कर पाई, वो काम कमलनात सरकार ने कुछ जिने में कर दिखाए, मंत्रिपत के सवाल को कांति लाल भूरिया टालते हुए नज़राएं विदाइक रामिश्व शर्मा का कहना है कॉंगर्स किसी अध्याश बनाए ये उसका मामला है कमनात की जगे बनाए ये सोनिय गांदी की जगे बनाए उनके ग्रे जुद्ध का आँखोंदी का हाल देखिये कुछ दिर बाद शर्मा ने कहा के कॉंगर्स के सभी गुट कमनात को गेरने में लगे हैं दिगवे सिंग की टीम चाहेगी कि कांतिलाल भुरिया मुखमंत्री बने उदर जोतरा दे सिंधिया अलग परेशान है आगे आगे देखिये होता है क्या आगे आगे देखिये होता है क्या होती नहीं है परिवर्तन के इस दौर में हमारे शिक्षकों को अपग्रेड होना बहुत जरूरी है नहीं तो हम अपनी भावी पीली को आज के दौर आने वाले समय के अनुकुल शिक्षत नहीं कर पाएंगे मुखमंतियों ने कहा कि मद्यप्रदेश की शिक्षा व्यवस्ता और उसकी गुनवस्ता में अमुल चूल परिवर्तन की आवशक्ता है मुखमंतियों ने कहा कि शिक्षा की छेत्र में बड़े परिवर्तन हुए है इससे एक बड़ा गैब भी आया है किसी भी छेत्र में बदला हुआ है तो उसकी अलोशना होती है 21 सदी के भारत की कलपना करते हुए प्रदानमंति राजीव गांधी कम्पूटर पर चर्चा करते थे तो लोगोंने कम्पूटर मानुष बोलते थे तब उनका विरोध यह कह कर हुआ कि इससे बिरोजगारी बढ़ेगी इसके बावजूद हमने रेलवे की सेवाएं ऑनलाइन की आज हम देख रहे हैं कि आईटी के छित्र में पिछले 10 सालों में जो करांती हुई है उससे ना केवल बड़ी जंख्या में जवाओं को रोजगार मिला है बलकि विश्व में हमारे देश के लोग आईटी के छित्र में छाय हुए है राजपाल को दिए ग्यापन में बताया गया है कि बोपाल समयत प्रदेश के अन नगर निगमों का पुनर गठन करने की कोशिच की जा रही है तो दूसरी और महापौर और अदेश के चुनाव में अपरतेश प्रणाली का उप्योग करने से ब्रस्टेशार को बढ़ावा मिलेगा ग्यापन में नगर पाली का निगम अदीनियम की विबिन धाराओं का उल्ले करते हुए ये बताया गया है कि नगर निगमों में बटवारे की गोशना के लिए राजपाल किसी पर निर्भर नहीं है ये राजपाल के सौब विबिक पर अधारते है इसकी विबिन धाराओं में प्रावधान है कि मंत्री परिशद, सचेव या कलेक्टर इस बारे में किसी भी परकार की अधीसूचना जारी नहीं कर सकते हैं जिसके कराण बोपाल नगर निगम में दो नगर निगम के बटवारे को लेकर जारी की गई अधीसूचना असंगत है शाथ ही जिन धाराओं का उलेक किया गया है वो नगर निगम के परिशिमन से जुड़ी है लेकिन उसके बटवारे से उनका कोई संबंद नहीं है हम सभी उनसे मिले के लिए आये हमने उनको बताया कि पिछले दनों आप रत्रेक्ष चुनाव नगर निगम और अस्थानी निकायों के संभाविट परिशिमन भोपाल नगर निगम के विखंडन और उसके अलावा जिन नगर निगमों के विखंडन की सुपुगाटे सरकार चला रही है इन सबको लेकर व्रहद तर पर मद्वरदेश में भारती जनता पार्टी ने हस्ताक्शर अभियान चलाया था 16,75,000 से अदिक हस्ताक्शर भारती जनता पार्टी ने जनता की बीच में जाकर कलाये है जनता आकोशित है बाशपा निताओं ने बोपाल नगर निगम को दो भागों में बाटने के निर्णे को अदूर दर्शी असंगत आपरासंगे को विकास की गती को रोकने वाला और खर्चिला बताया है आज भारती इंता पार्टी मद्यप्रदेश के प्रतिदिनी मंडल ने राशपाल से भेंट कर इस थानी निकायों के महापौर और द्यक्षों के चुनाओ प्रतिश परनाली से कराया जाने ताथा बोपाल नगर निगम के विगटन के विरुद्ध प्रदेश भर में चलाये ग सागर जिले के रहली के बलेया गाओं की एक बहू अपने ससुर के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाने थाने पहुच गई इस महिला ने बाकाइदा हंड्रेड डायल को फोन लगाया और कहा कि हमारा ससुर हमें परिशान करता है डायल हंड्रेड 22 किलो मीटर दूर सले गाओं प पानी नहीं पीते और चले जाते हैं ऐसा इन्हों ने एक बार नहीं कई बार किया है पुलिस गुंगर टोड़े बैठी सपना की बात पर बहुचक रह गई बहुका कहना था ससुर को जेल भेज दो पानी पीने आता है तो पानी पीता है तो अब क्या करना है इसको जेल बिजवाना है क्या करना है जेल बजवाएं ये पानी मांगता और पीता है नहीं है न और जमीन तुमारी छीनना चाहता है पुलिस नि जब पीलत मैला से पूशा कि इन ससुर सहाब की और क्या गलती है तो गुंगर से आवाज आई बस यही गलती है इनको जेल बेज़ दो बाजू में पतेदेव शान बैठे थे सोच रहे थे कि हमारी पत्नी की तो बड़ी पहुँच है कि घर से पुलिस ही उठा लाई ससर सोच रहे थे कि काश पानी मांगने के बाद पी लिया होता तो ये नौबत ना आती सपना की पीला में तो पुलिस ही घंचक कर हो गई बहराल पुलिस ने हिदाय दे कर तीनों को छोड़ दिया है खजूरी थाना अलाके के धमनिया में एक किराना व्यापारी के घर करीब 10 लाख रुपए की ड़केती की वारदात हुई व्यापारी सुभास सेट के घर देराथ ड़केत गोसे और उनने सुभाश उनकी पत्नी को बंदग बना लिया ड़केतों ने व्यापारी उनकी पत्नी के साथ मार पीट कर उने जख भी कर दिया इसके बाद पूरे घर में चानवान की और करीब 10 लाख रुपए के जेवरा समय 60-80 रुपए नगद ले गए ड़केतों के जाने के बाद बयापारी ने गटना की सूचना पुलिस को दी सूचना मिलने के बाद खजूरी थाना पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की जाश शुग की जब आज पास के लोगों को बचना की सूच ना मिली तो वो भी व्यापार की घर पहुंच गए जिस समय डखेट डखेटी की वारदात को अंजाम दे रहे थे उस वक्त पुलिस नाइट गश्ट का दावा कर रही है हाला की इस घटना ने पुलिस की कारपणाली पर कई सारे सवाल खड़े कर दिये हैं व्यापारी की यहां से डखेट 10 लाग से ज़्यादा के जिवरात कैश और अने सामान ले गए है वहीं पुलिस इसके आकलन में गड़ बड़ी कर अपनी नाकामी को छुपाने की कोशिश में लगी है अब सुलनें पुलिस की बात और पीएसटी और वगयरा सब इसकालेट करा रहे हैं और बाकी सर्चिंग भी है डॉग स्कॉाड भी बुलाया हुआ है फिंगर प्रिंट भी बुलाया हुआ है बाकी हम सब लग उसे में कारवाई करवा रहे है शतरपुर के मातुगमा थाने के रंगोली में तीन बाइक सवार नकाब पोष्ट बदमाशों ने दिन दाड़े कट्टे की नोख पर एक लाख नब्बे हजार रुपे की लूट की लुटेरे इस वारदात को अंजाम देकर फरार हुए दो पर में कियोस्क संचालक गोबी शिवरे बैंक से रुपे निकाल कर बाहर निकले और पीशे से आए तीन अग्यात बाइक सवार लुटेरों ने रुपे उसे भरा बैक शिन लिया और जाते जाते कटे से फायर करते गए इस वोरा ने गोली एक महिला के पैर में लगी भागते आरोपियों पर बैंक में तेनात गार्ड ने भी फायर किया गटना की सूचना लगता ही आइडिशनल स्पी साहित आला अधिकारी मोगे पर पहुंचे और बदमाशों की तलाश शुरू कर दी वारदात बैंक में लगे सीजी टीवी में कैद हो गई है एक लाख नब्बे हजार रुपए निकाले मैंने बैंक से और जैसे ही मैं बैंक से निकाल के बाहर निकला तो तीन अग्याद लोग मोट साइकल से आए और मेरा बैंक छीना और गोली भी फायर भी किया मैं जैसी बैंक की अंदर भागा तो एक महिला को लगा फायर और मैं अब यहां पर रिपोर्ट कराने आया हूँ पुलिस में और जो पुलिस की जांच कर रही है तो तो तंचालक है इसमें बैंक से राजी निकाले थे यह स्टरों इस पीम गया दोगन दोरा गुपी लिए जटाएप तास किया रही है अब यह से वी पराइब है पुटेज मिले हैं उसमें आप यह सिमें आप यह सिमें आप देख रहे हैं दखल नियूज आप देख रहे हैं दखल नियूज